हेलो फ्रेंड्स, Jupiterclasses में एक बार फिर से एक नई वीडियो के साथ आप सबका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम pairs of words and their using meaningful sentences पे एक प्रैक्टिस एक्सरसाइज करेंगे, ठीक है। <clears throat> इसमें क्या रहेगा कि एक आपके पास सेंटेंस हो सकता है, एक से ज़्यादा भी हो सकता है, ठीक है। और आपको क्या करना है कि दो हम आवाज़ या फिर हम शक्ल वर्ड्स होंगे, ठीक है, यानी कि जिनकी स्पेलिंग सेम होगी या फिर प्रोनाउंसिएशन सेम होगी, लेकिन मीनिंग उनका अलग रहेगा, ठीक है। आपने उनको क्या करना है, इन ब्लैंक्स में फिल करना है, ठीक है। <clears throat> तो सबसे पहला सेंटेंस है आपका, his father who is a media dash dash went to a dash dash place for reporting. अब आपने ये बताना है कि पहले ये वाला बैरन आएगा, यानी कि इस वाले ब्लैंक में ये वाला बैरन आएगा कि ये वाला बैरन आएगा, ठीक है। तो आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि बैरन, इस बैरन का मतलब क्या और इस बैरन का मतलब क्या है, ठीक है। <clears throat> तो आपको मैं बता दूं कि ये जो B A double R E N वाला बैरन है, इसका मतलब होता है कोई वीरान जगह, कोई सुनसान जगह। और ये बैरन क्या होता है, कोई बैरन मीन्स पर्सन, एक, एक रिनाउंड पर्सन, ठीक है, एक प्रोफेशनल एक तरीके से देखा जाए तो, ठीक है। तो इस, इनके मीनिंग्स बताने से तो आपको पता चल ही गया होगा कि इन ब्लैंक्स में क्या फिल करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे आएगा his father who is a media baron, ठीक है, पहले आएगा बैरन, ये वाला बैरन आएगा यहाँ पे, ठीक है। Who went to a barren place, barren place mean एक, एक सुनसान जगह पे गया फॉर रिपोर्ट, रिपोर्टिंग, ठीक है। ये था पहला। नेक्स्ट देख लो, <clears throat> ही climbed to the top dash dash of the ladder to reach the roof and then dash dash watch washed clothes, ठीक है। <clears throat> अब क्या है आपके वर्ड्स जो हैं वो हैं रंग, एक है आर यू एन जी, एक है W are you N G, ठीक है। <clears throat> अब आपको इनके मीनिंग्स पता होनी चाहिए। ये जो आर यू एन जी है ये क्या है, जो सीढ़ी होती है आपकी, लैडर होती है आपकी, ठीक है, उसका सबसे लास्ट वाला जो स्टेप होता है, ठीक है, उसको क्या कहते हैं आप, रंग कहते हैं। और ये W R U N G क्या होता है, निचोड़ना, ठीक है, निचोड़ना, ठीक है। तो यहाँ से तो मीनिंग पता, मीनिंग से तो पता लग ही गया होगा कि इस ब्लैंक में क्या आएगा और इस ब्लैंक में क्या आएगा। तो ही climb to the, to the top रंग, ये वाला रंग of the ladder to reach the roof and then wrung the washed out clothes, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट देख लो, he dash his money like one dash pages. Word है आपके डिस्पर्स, डिस्पर्स, ठीक है। ये डिस्पर्स का मतलब क्या होता है और ये डिस्पर्स का मतलब क्या होता है? ये जो आपका पहला वाला वर्ड है डिस्पर्स, डिस्पर्स, इसका मतलब होता है फैलाना, ठीक है, बिखेरना। और ये डिस्बर्स क्या होता है, इसका मतलब होता है खर्च करना, ठीक है। तो जाहिर सी बात है, ही dispersed his money like one disperse his pages, ठीक है। वो अपने पैसे इस तरीके से खर्च करता है जिस तरीके से कोई पेजेस को फैलाता है, कोई पेजेस को फेंके, ठीक है, उस तरीके से कोई पे, वो जो है पैसों को खर्च करता है, डिसबर्स करता है, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस है आपका, he felt dash dash when his dash dash got delayed in the bar, ठीक है। क्या है वर्ड आपका है एल, एक है ए I L, दूसरा है ए एल ई, ठीक है। तो <clears throat> अब ये ए I L का मतलब क्या होता है और ए एल ई का मतलब क्या होता है? <clears throat> ये जो आपका ए I L है इसका मतलब होता है गुस्सा आ जाना, किसी चीज़ से परेशान हो जाना। और ये ए एल क्या है, ए एल ई क्या है, ये है बियर, एक तरीके की बियर होती है, ठीक है। तो ही फेल्ट एल, यहाँ पे आएगा ale, he felt ailed when his ale got delayed in the bar, क्योंकि, अ, शराब तो बार में मिलेगी, ठीक है। तो इसीलिए इ-, इस ब्लैंक में क्या है, कौन सा वाला एल आएगा, ए एल ई, जिसका मतलब है बियर। और इस ब-, इस एल में क्या आएगा, इस ब्लैंक में क्या आएगा, ए आई, ए I L वाला एल आएगा, ठीक है। समझ गए बात को। <clears throat> क्या है कि जब <clears throat> बंदा जो है वो परेशान हो गया, ठीक है, वो उकता गया, किससे, जब बार में उसकी शराब थोड़ी सी देर में आई, समझ गए बात को। नेक्स्ट है आपका the dash dash was dash dash from entering the studio, ठीक है। अब आपको इन वर्ड्स का मीनिंग पता होना चाहिए। बार्ड, बार्ड, ठीक है, इनमें से एक बार्ड है जिसको आप पोइट कहते हो और एक बार्ड है बैन। अब आपको ये आइडेंटिफाई करना है कि बैन वाला बार्ड कौन सा है और पोइट वाला बार्ड कौन सा है। तो बैन वाला बार्ड है B A double R E D, तो इस वाले ब्लैंक में आपका ये वाला बार्ड आएगा और इस वाले ब्लैंक में ये वाला बार्ड आएगा, यानी कि जो पोइट है उसे स्टूडियो में एंटर करने से बैन कर दिया गया है, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट देख लो, <clears throat> they dash on an antique dash of necklace, ठीक है। अब आपने ब्रोच्ड, ब्रोच्ड, ठीक है, they broached on an antique dash of necklace. एक ब्रोच है इनमें से डिस्कस करना, एक, एक ब्रोच है इनमें से एक ज्वेलरी सेट, ठीक है, एक, एक क्या कहते हैं, एक ऑर्नामेंट है जिसको आप किसी कपड़े के साथ जो भी आपका पहनावा होगा, ठीक है, कोई ऑर्नामेंट होगा उसके साथ उसको लगा दें, उसको कहते हैं ब्रूच, ठीक है। तो जाहिर सी बात है इस वाले ब्लैंक में आएगा they broached on an ब्रोच होता है, ये वाला ब्रोच होता है डिस्कस करना, ठीक है। They broached on an antique brooch of necklace, समझ गए बात को। He was very dash while giving his report which outlined dash categories of issue. इनमें से एक डिस्क्रीट क्या है, इन दो में से एक डिस्क्रीट है आपका एक्यूरेट या फिर कॉशियस, और एक डिस्क्रीट है डिफरेंट, ठीक है, मतलब अलग-अलग। एक, एक डिस्क्रीट है आपका अलग-अलग, ठीक है, डिफरेंट टाइप्स। तो इसमें आएगा, इस डिस्क्रीट का मतलब क्या है, पहले वाले डिस्क्रीट का मतलब है he was very accurate cautious, ठीक है, ही वाज वेरी एक्यूरेट या cautious while giving his giving his report which outlined discrete categories of the issue. Discrete, ये वाला डिस्क्रीट आएगा यहाँ पे। डिस्क्रीट मीन्स अलग-अलग, अलग-अलग कैटेगरीज उसने इश्यूज, जो एक इशू पर्टिकुलर उसको इशू उसको दिया गया था डिस्कस करने के लिए या रिपोर्ट सबमिट करने के लिए, ठीक है, उस इश्यूज की उसने क्या करी है, अलग-अलग कैटेगरीज करके एक रिपोर्ट तैयार करी है, ठीक है। तो ये वाला डिस्क्रीट आएगा यहाँ पे और ये वाला डिस्क्रीट आएगा यहाँ पे, समझ गए। नेक्स्ट है, in the dash dash they served at the end of the meal dash dash. एक है, एक डेजर्ट है इनमें से रेगिस्तान, और एक डेजर्ट है जो खाने के बाद, जो खाने के बाद हम लास्ट पे क्या करते हैं, एक मीठा, एक मीठी डिश होती है, उसको आप डेजर्ट बोलते हो, ठीक है। अब आपने फाइंड आउट करना है कि इनमें से खाने वाली डिश कौन सी है और, और रेगिस्तान वाले, रेगिस्तान वाला वर्ड कौन सा है, ठीक है, समझ गए बात को। तो यहाँ पे क्या है, इन द डेजर्ट, ये वाला डेजर्ट जो है ये है आपका रेगिस्तान, और ये वाली डेजर्ट जो है आपकी वो है जो खाने के बाद हम एक डिश लेते हैं, मीठी डिश लेते हैं, उसको बोलते हैं आप डेजर्ट। तो D E double S E R T आ गया आपके खाने वाली डिश, और D E S E R T आ गया आपका रेगिस्तान, समझ गए बात को, ठीक है। तो यहाँ पर इस वाले ब्लैंक में आएगा आपका ये, ठीक है, और इस वाले ब्लैंक में आएगा आपका पहला वाला। He was charged with dash dash for constructing a dash dash around his house. अब यहाँ पे आपने ये इनमें से फिल करना है, ठीक है। अब इनके मीनिंग आपको पता होना चाहिए, ये लेवी क्या है और ये लेवी क्या है। इनमें से एक लेवी भाई, इनमें से इन दो में से एक लेवी है फीस, और एक लेवी है एक तरीके की क्या होती है, एक वाल होती है, ठीक है। ये एक तरीके से क्या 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 ये कौन सी वाल होती है, ये समुद्री एरियाज़ में एक वाल बनाई जाती है ताकि समुद्र का पानी जो है घरों के अंदर ना घुस सके, ठीक है। उस दीवार को हम कहते हैं लेवी। तो जाहिर सी बात है मीनिंग से तो यहाँ पे पता चल ही गया होगा कि इस ब्लैंक में कौन सा आएगा। तो इस ब्लैंक में आएगा ये वाला लेवी, एल ई वी वाई, ठीक है, क्योंकि उसने यहाँ पे ये मानी है इस सेंटेंस के कि उसने जो अपने घर के अराउंड एक, एक लीवी, एक दीवार कंस्ट्रक्ट करी थी, उसके लिए उसे लेवी चार्ज करी गई है। समझ गए बात को।
The dash dash the dash dash lorry was loaded with dash dash items, ठीक है। The dash dash lorry was, इसमें इनमें जो वर्ड डालने हैं आपने वो है स्टेशनरी करके वर्ड, ठीक है। इनमें से एक स्टेशनरी है जो साकत स्टेटिक रहता है, मतलब साकत खड़ा रहना, हिलना डुलना नहीं, मतलब एक पोजीशन में है, ठीक है। और एक स्टेशनरी है जो हमारी आइटम्स, स्टेशनरी आइटम्स होती हैं, पेन, कॉपी, क्या कहते हैं, बुक्स वगैरह जो कुछ भी है, ठीक है, वो आ गया। तो इनमें से यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे क्या आएगा, ये आपका क्या है, ये एक तरीके से आपका होमवर्क है, आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, ठीक है। ये आप पर मैंने छोड़ दिया है, समझ गए। नेक्स्ट देख लो, dash dash, sorry, over dash dash is the man of dash dash. यहाँ पे आपने क्या फिल करना है, प्रिंसिपल, ठीक है। इनमें से एक प्रिंसिपल है भाई, प्रिंसिपल जो स्कूल का, एक स्कूल का या फिर एक हायर सेकेंडरी का क्या होता है, या फिर एक कॉलेज का क्या होता है, हेड होता है, डीडीओ होता है, ठीक है। और एक प्रिंसिपल है उसूल, ठीक है। अब यहाँ पे कौन सा आएगा, यहाँ पे कौन सा आएगा, वो तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा और principal, P R I N C I P A L वाला होता है स्कूल वाला या फिर कॉलेज वाला प्रिंसिपल, और पी एल ई वाला होता है रूल वाला प्रिंसिपल, ठीक है, रूल्स टू, ठीक है। तो हमारा जो प्रिंसिपल है, he is the man of rules या he is the man of principles, तो ये वाला प्रिंसिपल यहाँ पे आएगा। I found this dash dash in the dairy, sorry, I found this dash dash in the dash dash, ठीक है, डेयरी या डायरी, ठीक है, ये भी एक तरीके से देखते मिलते जुलते वर्ड्स हैं। तो मैंने, आपने इस ब्लैंक में कौन सा वाला वर्ड फिल करना है और इस ब्लैंक में कौन सा वाला वर्ड फिल करना है। इस ब्लैंक में आपका आएगा diary, I found this diary, I found this diary, ठीक है, वेयर, वेयर इन डेयरी, ठीक है, मुझे ये डायरी जो है डेयरी में मिली, ठीक है। नेक्स्ट है द थीफ, सॉरी, हाँ, the thief open the dash dash, the the thief open the dash dash almirah to dash dash the jewellery, ठीक है। वर्ड है भाई स्टील, एक स्टील होता है चोरी करना और एक स्टील होता है जो मेटल है आपका, ठीक है, ठीक है। तो स्पेलिंग से आपको पता होना चाहिए कि S T double E L वाला स्टील वो है आपका मेटल और एस टी ए एल वाला स्टील है आपका चोरी करना। तो यहाँ पे आएगा स्टील और यहाँ पे आएगा स्टील, ठीक है। किसकी अलमीरा? चोर ने क्या किया, स्टील से बनी हुई जो अलमीरा है उसको खोला और वहाँ से ज्वेलरी चोरी कर ली, मैंने स्टील कर ली, ठीक है। नेक्स्ट देख लो, dash dash school will end in one dash dash, हमारा स्कूल जो है एक घंटे में ख़त्म होगा, आवर स्कूल और एच ओ यू आर वाला आवर, ठीक है।
I will I will buy dash dash the latest book written dash dash Chetan Bhagat, ठीक है, बाय और बाय ये दो वर्ड्स हैं, ठीक है, ठीक है, हम नवा वर्ड्स हैं, इनमें से यहाँ पे कौन सा आएगा और यहाँ पे कौन सा आएगा। तो I will soon buy the latest book, तो यहाँ पे आएगा खरीदने वाला बाय, ठीक है, यहाँ पे आएगा खरीदने वाला बाई और यहाँ पे आएगा से वाला बाई, तो से वाला बाई आएगा बी वाई और बी यू वाई आ गया खरीदने वाला बाई। तो ये थी एक छोटी सी प्रैक्टिस सेशन, ठीक है, जो हमने पेयर्स ऑफ वर्ड और with their meaningful you with their use in meaningful sentences करके जो हमारा टॉपिक है उस पर हमने एक प्रैक्टिस सेशन लाया था। बहुत ही आसान चीज़ है, ठीक है। अगर आप सौ पेयर्स ऑफ वर्ड्स करके जाएंगे एग्जाम में तो मुझे नहीं लगता कि आपका ये क्वेश्चन जो है स्किप हो सकता है। Thanks for watching.